नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो हम आपको बताएंगे स्कूर्टी पेफ पलस का टाइमिंग कैसे सेट किया जाता है तो वीडियो हमारी अच्छी लगए वीडियो को लाइक कर लेना चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना टाइमिंग सेट करने लिए सबसे पहले हम केमसार को पास आएंगे तो यहां पे देख सकते हो इस तरह से हमें घुमाक देख लेना है केमसार बेलकूर फिरी रहना चाहिए और उसके बाद यहां पे छोटा सा होल है देख सकते है इस होल को हमें आगे कि तरफ रखना है कुछ और यहाँ पे एक छोटा सा पिन है यह देख सकते हैं इस पिन को हमें यहाँ पे केमसाप के अंदर इस तरह से सेट कर देना है तो यह हमने सेट कर लिया है केमसाप का सटिंग हमने कर लिया है अब हम पिश्टन को टॉप पे करेंगे पहले पिश्टन को टॉप पे करने के लिए हमें मेगनेड में टाइमिंग मिलाना है तो आप देख सकते हो हमने यहां टाइमिंग मिला लिया है तो मेगनेड के उपर आप देख सकते हैं यहां पे एक मार्किंग बना हुआ है यहां पे इस मार्किंग को हमें जो casing में line आया हुआ है इसके बिल्कुर सामने रख देना है आमने सामने बिल्कुर रख देना है तो piston अपना top पे हो जाएगा तो हमारा ये हमने इसको sit कर लिया अब हमारा piston top पे है अब हमें chain का adjuster खोल लेंगे देख सकते हमने chain adjuster को बाहर निकाल लिया है आपको भी इसी तरह से निकाल लेना है उसके बाद ही timing build set करना है अब हमें timing build set करना है यहाँ पे छोटा होल देख रहे हैं आप यहाँ पे जो होल है यह pin जो है उसके अंदर जाएगा अब हम timing build को set करेंगे कुछ इस तरह से chain को पहले उपर इस तरह से रखना है इस तरह से देख सकते हैं इस तरह से पकड़ के रखना है और इसके बाद timing build को इस तरह से डालना है यहाँ पे कुछ इस तरह से उपर लगा के इस तरह से set कर देना है अभी ये बराबर सेट नहीं हुआ है थोड़ा आउट है तो इसे हम सही से सेट कर लेंगे इसके लिए हमें कुछ इस तरह से सेट करना है पतला इसको डाबल लेना है या तो कोई भी पतला टूल से लेना है और इस तरह से घुमा के उसे सेट कर लेना है हमारा timing set हो गया है और came start को भूमाके एक छोटा सर जो pin है उसको hole के अंदर set कर देंगे तो देख सकते हैं यह बिल्कूल set हो गया है यहाँ पर एक छोटा सा pin जो था यह hole के अंदर एकदम सही फिट हो गया है और timing देखो यहाँ पर एक marking है और यहाँ पे मार्किंग है उसको हमने सीधा उपर नीचे इस तरह से सेट कर दिया है तो देख सकते हैं हमारा टाइमिंग जो है सेट होके बिल्गुल कम्प्रीट हो गया है एक बार मैं आपको चेक करा दे रहा हूँ तो सबसे पहले हम मेगनेट की तरफ चलते हैं जो मेगनेट को हमने सेट किया था उसको आपको चेक कराते हैं पहले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक मेगनेट उपर जो लाइनिंग किया हुआ है यहाँ पे जो मार्किंग बना हुआ है और जो केसिंग को उबर लाइनिंग है दोनों को बिल्कुल आमने सामने हमने किया है यहाँ बिल्कुल सेट है उसके बाद हम सामने आ जाते हैं इस तरफ यहाँ पर देख सकते हैं इस होल के अंदर यह सेट है यह भी सेट हो गया अब यहाँ पर इसके उपर एक मार्किंग यहाँ बना हुआ है एक मार्किंग यहां पर है इसको बेलकुल हमने इंजन से इस तरह से आमने सामने पूरा सीधा कर दिया है तो अब हमारी टाइमिंग जो है सेट हो गई है और अब हम क्या करेंगे इसको उपर का जो है बोल्ट लगाएंगे अब हमें केवसे का लगा ना है केम सार्ड का बोल्ट लगाना है के था प्ति कुछ इस तरह इसे लगाना है जो चोटा से रगा approaching ताक Bengal बाहर न निकले अर्ट घरने और करनेका बाद को Jetzt करने में भी पती काम आता है तो पहले हम हलका बॉल्ट को ट ऊब करेंगे ठोटाइट करेंगे फूर इसके बाद बोल्ट को टै कि इसे लगाने विए हमने क्या करना है इसको यहां पे इस तह रहेंगे और अंदर की तरफ चला जाए इतार दबा देंगे तो इस तरन से वहापस इसको यहां फиляर देंगे और जब इसके अंदर यह ise spring बाएंगे कुछ इस्तरना से इस थे आइटोमेटी के बाहर ठेक देता है और पुछ इसमसल हम आगया сейчас अब ये अंदर की तरब नहीं जाएगा इसी तरह से चैन को टाइट करके रखता है अभी इसको मगर इस तरह से दबाएंगे इसको दबाएंगे तो ये अंदर जाएगा लेकिन अगर उसको नहीं दबाएंगे तो ये अंदर नहीं जाएगा इसना कितना प्रेसर दबाएंगे अंदर नहीं यह लेगी इसको जैसे यहां पर इससे दबाएंगे तो यह अंदर चला गया इसना से हमें अंदर रखना इसको और गाली के अंदर फिट कर देना है पीड करने पहले हमें इसके उपर इसता से एक पाइकिंग लगा लेना है पाइकिंग लगाने पाद कुछ इसता से इसे यहां पर इसता से लगाके इसका बोल्ट टाइड कर लेना है तो हम दोनों बोल्ट को टाइड कर लेंगे और अब हम यह इस्पिरिंग को अंदर डालेंगे और यह बोल्ट को टाइट कर लेंगे जैसे हम इस सुरिंग को अंदर डालेंगे और यह बाहर की तरह वह निकलेगा और चैने परड़ को दबा देगा और चैने परड़ जो है बार जो है जो है डुशर को दबाद़ेगा अब चैने फंचे टाइट हो जाएगा टाइमिंग बील के उपर जो यहां पर एक मार्किंग है यहां के है बेलकुल हमने इसको सीधा कर लिया कुछ इस तरह से हेट के बराबर आपको भी इसी तरह से कर रखना है और मेगनेट के पास मैं आपको दिखा दे रहा हूं मेगनेट का जो टाइमिंग है मेगनेट के उपर बहुत आइसे आप टाइमिंग को सेट कर सकते हैं जैसे हम ने टाइमिंग को सेट किया आपको भी उसी तरह सेट करना है तो वीडियो अच्छी लेग तो लाइक करने चैनल पर नहीं है चैनल सब्सक्राइब मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक कि लिए नमसकार